हेलो फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ एकदम देसी स्टाइल और हटके एक चाउमीन की रेसिपी जो आप घर पे बहुत इजीली बना सकते हैं। और इस रेसिपी पे आज मैं आपको वो सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी कि आप कैसे बाजार जैसे खिले खिले बिना चिपचिपे चाउमीन घर पे बना सकते हैं। तो इसलिए वीडियो को एंड तक देखते रहे। अगर रेसिपी पसंद आई है तो इसे घर पे ट्राई करके मुझे कमेंट पे बताएं कि आपको कैसा लगा। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार Egg Chowmein की रेसिपी। सबसे पहले एक कढ़ाई पे डेढ़ से दो लीटर पानी लेना है और उसको बॉईल कर लेना है। पानी थोड़ा ज़्यादा मात्रा में लेना है। चाउमीन खिला खिला बनाने का ये सबसे पहला टिप है। जब पानी में अच्छे से उबाल आ जाए तब इसमें Chow को तोड़ के डाल दे। अगर आप चाहे तो बिना तोड़ के भी डाल सकते हैं। अब एक चम्मच की मदद से Chow को पानी के साथ अच्छी तरह से मिला देना है। Chow को चार से पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पे उबालना है और कंटिन्यू ऐसे चलाते रहना है ताकि ये एक दूसरे से अलग हो जाए। चार से पाँच मिनट के बाद इसे चेक करना है। अगर ये इजीली टूट जाए तो ये रेडी है। इस स्टेज पे फ्लेम को ऑफ कर दे और noodles को छान के ठंडे पानी से अच्छी तरह से धोना है और पंखे के नीचे रख के इसे सुखा लेना है। ये है दूसरा टिप। खिला खिला चाउमीन बनाने के लिए सुखाना बहुत ज़रूरी स्टेप है। जब Chow सूख जाए तब इसमें दो टेबलस्पून white oil डाल दे। white oil डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। ध्यान रखें हर एक Chow पे ऑयल अच्छी तरह से कोट होना चाहिए। ये एक सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप है और ये एक बहुत ज़रूरी टिप है। अब एक कढ़ाई पे तीन टेबलस्पून white oil डालें और गरम कर ले। अब एक बोल पे तीन अंडे लेना है और एक चुटकी नमक डाल के इसको अच्छे से फेंट लेना है। जैसे भुर्जी बनाने से पहले हम अंडे को अच्छे से फेंटते हैं वैसे ही ये काम करना है। फेंटे हुए अंडे को आप तेल में डाल दे और फ्राई कर ले। ये प्रोसेस होगी हाई फ्लेम पे। अंडे को भुर्जी जैसा फ्राई करना है। इसे दो मिनट तक पकाना है। ओवर कुक ना करें। अगर ये ओवर कुक हो जाएगा तो अंडे का टेस्ट अच्छा नहीं आता है। दो मिनट में जब अंडे का भुर्जी रेडी हो जाए तब इसको कढ़ाई से निकाल लेना है। कढ़ाई को थोड़ा सा साफ कर ले और फिर से इसमें तीन टेबलस्पून white oil डालें और गरम कर ले। तेल जब अच्छे से गरम हो जाए तब इसमें कटे हुए कुछ बीन्स के टुकड़े डालें और डालें कुछ कटे हुए गाजर के टुकड़े। अब इसमें डालें कुछ कटे हुए बंद गोभी और दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसे अच्छी तरह से फ्राई कर ले।
सब्जी में एक चुटकी नमक डालें और फिर से इसे हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए फ्राई कर ले। दो मिनट के बाद इसमें स्लाइस किए हुए प्याज डालें और डालें कुछ कटे हुए capcicum के टुकड़े। एक टीस्पून कटे हुए हरी मिर्च डालें, एक टीस्पून कद्दूकस किए हुए लहसुन और एक टीस्पून कद्दूकस किए हुए अदरक डालें। अब सारे चीज़ों को दो मिनट तक हाई फ्लेम पे सौते करना है। सब्जी को ज़्यादा कुक ना करें, सिर्फ कच्चापन जाने तक ही इसे पकाना है। अब इसमें एक टीस्पून soya sauce डालें, एक टीस्पून green chilli sauce डालें और डालें एक टीस्पून tomato ketchup. अब इसमें एक टेबलस्पून Chowmein Masala या फिर कोई भी curry powder डालें और अच्छी तरह से मिक्स कर दें। Chowmein Masala या फिर करी मसाले से इसका टेस्ट एकदम हटके और मज़ेदार बन जाती है। जो Chow पहले से बॉईल करके और तेल डाल के रखे थे, अब वो सब्जी के मिक्सचर में डाल दे और स्वाद अनुसार नमक ऐड करें। पहले से जो अंडे का भुर्जी रेडी करके रखे थे वो भी अब इसमें डाल दें। अब Chow, अंडे और सब्जी सब कुछ बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है। मिक्सिंग बहुत ज़रूरी स्टेप है चाउमीन रेसिपी में। ये प्रोसेस होगी मीडियम फ्लेम पे। अगर चाउमीन अच्छे से मिक्स नहीं होगी तो खाने के टाइम कहीं जगहों पे इसका टेस्ट फीकी लगेगी और कहीं जगहों पे मसाले ज़्यादा खाने को मिलेगी। जब चाउमीन अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे फिर से दो मिनट के लिए फ्राई करना है। अब एक चाउमीन सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुकी है, तो इसको एक सर्विंग प्लेट पे निकाल लेना है। प्लेट पे निकालने के बाद इसे एकदम गर्मा-गर्म सर्व करें। आप देख सकते हैं चाउमीन एकदम खिला-खिला नॉन स्टिकी बना है, तो गर्मा-गर्म tasty egg chowmein enjoy करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। आप मुझे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम में भी Rumi's Desi Twist के नाम से फॉलो कर सकते हैं। तब तक खुश रहे, स्वस्थ रहे, मेरे चैनल को सपोर्ट करते रहे।